Hello and welcome to everyone, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल GYAN MILAN INSTITUTE में। जी हाँ, इस वीडियो में हम सभी बात करेंगे LNMU BA Part-3 Sanskrit Honours के पेपर 5 के syllabus और अंक विभाजन के बारे में। जी हाँ, तो बने रहे इस वीडियो के साथ। जैसा कि आप सभी को पता है, मैं एक बार फिर से बता दूं कि BA Part-3 में आपको ऑनर्स पेपर के 4 एग्ज़ाम होंगे, यानी कि पेपर 5, पेपर 6, पेपर 7 और पेपर 8। तो यहाँ पे मैं इस वीडियो में आप सभी को बताऊंगा कि पेपर 5 का अंक विभाजन यानी कि syllabus क्या है और, और किस पॉइंट से कितने नंबर का प्रश्न पूछा जाता है। तो पहला पॉइंट है हमारा कठोपनिषद। टोटल कितने पॉइंट है? 3 पॉइंट है पेपर 5 में। पहला पॉइंट है हमारा कठोपनिषद। इसमें प्रथम एवं द्वितीय वल्ली के बारे में हम लोगों को पढ़ना है। इसमें से आलोचनात्मक प्रश्न एक होते हैं जो कि 15 नंबर के पूछे जाते हैं। Sanskrit व्याख्या ये भी 10 नंबर के एक क्वेश्चन पूछे जाते हैं और हिंदी अनुवाद जो कि 10 नंबर के पूछे जाते हैं। टोटल कठोपनिषद से 35 नंबर के प्रश्न पूछे जाते हैं। नेक्स्ट टॉपिक जो है जिससे कि प्रश्न पूछा जाता है वह है हमारा ऋक सूक्त निकार। इस टॉपिक से भी आलोचनात्मक प्रश्न, Sanskrit व्याख्या और हिंदी अनुवाद, ये 3 तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं जो कि 15 नंबर, 10 नंबर और 10 नंबर का होता है। टोटल ये भी 35 नंबर के होते हैं, यानी कि इन दोनों से 35-35 नंबर का जो है क्वेश्चन पूछा जाता है आपको। और तीसरा टॉपिक जो है हमारा वो है हरिश्चंद्रोपाख्यान। इस टॉपिक से भी हमको 3 टाइप के प्रश्न पूछे जाते हैं। आलोचनात्मक जो कि 15 नंबर का होता है, Sanskrit व्याख्या जो कि 10 नंबर का होता है और हिंदी अनुवाद जो कि 5 अंक का होता है। तो ये कुल मिलाकर के आपको जो है कि 100 मार्क्स हो जाता है। कठोपनिषद से 35 मार्क्स यानी कि 35 मार्क्स का होता है। उसके बाद आपको ऋक सूक्त निकार से 35 मार्क्स का होता है और हरिश्चंद्रोपाख्यान से 30 मार्क्स का होता है। तो टोटल आपको 100 अंक के प्रश्न जो है वो आपको पेपर 5 में पूछे जाएंगे और इसी प्रकार के प्रश्न आपको पूछे जाएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बने रहें हमारे साथ। Thank you so much.